Hello friends, welcome and welcome back to my channel Sayan De S S Electric में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो देखिए आज हम एक socket और switch को चेंज करके दिखाएंगे। ये सोलह एम्पेयर का socket और switch है। तो देखिए कैसे इसको इसका स्क्रू टाइट करके एक सोलह एम्पेयर का socket switch जो है वो हम चेंज करके दिखाएंगे, ठीक है। तो देखते जाइए दोस्तों, ये पहले switch को लगाया जा रहा है। ये बहुत ही सिंपल काम है, आप लोग भी कर सकते हो, ठीक है। तो देखते जाओ दोस्तों। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का कंटेंट आपको बार बार मिलते रहेंगे दोस्तों। इसी तरह का नॉलेजेबल और हेल्पफुल कंटेंट भी आपको मिलेगा, हर रोज़ ही मिलता है, हर रोज़ मिले मिलेगा, ये मेरा वादा भी रहेगा, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल बटन को ऑल पे कर दीजिएगा। ओके दोस्तों, तो देखते जाइए, socket भी लग चुका है, ऑलमोस्ट socket भी लग चुका है। तो इसी तरह से लगाया जाता है, ठीक है। ये इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए है। हम जब बैठे हैं ना, ये ओटी है, ये ऑपरेशन का थिएटर है, तो उसी में हम लोग बैठे हैं, ये उसी रूम पे लगेगा, ठीक है। तो देखते जाइए, ओटी टेबल भी हम दिखाएंगे। देखिए ये ऑपरेशन थिएटर का टेबल भी है और ओटी लाइट भी हम दिखाएंगे। देखिए दोस्तों, ये ओटी का जो लाइट है, ऑपरेशन का थिएटर भी है, ठीक है। बहुत ही सीरियस जगह में हम काम कर रहे हैं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा वक्त भी नहीं है, इसीलिए थोड़ा तेज़ करना पड़ रहा है, ठीक है। अभी भी पेशेंट बाहर वेट भी कर रहा है, तो हम आ, ये जो है ये सियाम मशीन बोल के जो एक मशीन आता है, वो मशीन इसी प्लग से चलेगा, इसीलिए हम लोग इसको जल्दी से जल्दी लगा रहे हैं। और देखिए हम अभी अर्थिंग जो है, अर्थिंग लगा लगा चुके हैं। अभी न्यूट्रल जो है, न्यूट्रल को लगा लेंगे। देखिए ये न्यूट्रल है, socket पे डायरेक्ट लगता है, और फेज जो है वो switch भाया जाएगा, ठीक है। तो फेज जो है switch भाया जाएगा। देखिए ये हल्दी वायर जो आपको दिख रहा है, ये फेज फेज है, तो इसको हम दिखाएंगे भी टेस्टर से। देखिए, तो देखते जाइए दोस्तों, बहुत ही हेल्पफुल और नॉलेजेबल वीडियो है। देखिए तो देखिए फेज का जो वायर है वो प्लस से थोड़ा बहुत, तो देखिए दोस्तों ये है फेज, टेस्टर भी जल रहा है, प्लस से हमने इसको आ, कस लिया है। अभी देखिए switch पे लगा दिया, ये switch भाया जाएगा, ठीक है। फेज ही switch भाया जाता है, न्यूट्रल तो नहीं जाता, न्यूट्रल डायरेक्ट लगता है। ओके, तो इसी तरह हमारा जो socket और switch का काम है वो बहुत ही इजी और सिंपल है। ध्यान रखना होगा कि फेज अगर हाथ में लग गया तो झटका लग सकता है दोस्तों।